हेलो दोस्तों, मैं उदय डागर आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel exam news by Uday sir में। दोस्तों, हम आपके लिए बहुत ही अच्छे प्रश्न लेकर आए हैं। आप यहां से अपना स्कोर चेक कर सकते हैं और ज़्यादा प्रश्न नहीं है, केवल वही 25 प्रश्न है, यानी कि अच्छे लेवल के जो प्रश्न होते हैं एग्जाम में बनते हैं, या फिर कुछ प्रश्न ऐसे हैं जो एग्जाम में पूछे गए हैं। तो इस सेशन को हम शुरू करने से पहले हम आपसे एक रिक्वेस्ट करते हैं, जो नए साथी हमारे चैनल पर पहली बार कोई भी वीडियो देख रहे हैं इस चैनल पर, तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और हो सके तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा भी शेयर कर सकते हैं। तो यहाँ से आप अपना स्कोर चेक कर सकते हैं। अगर आपने थोड़ी सी भी तैयारी की है एग्जाम के लिए तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं कि भाई आपके कितने प्रश्न ठीक हैं, कितने आपके गलत हैं। हरियाणा में सबसे छोटा कार्यकाल, यानी कि जो पंजाब हरियाणा हाई कोर्ट है उसमें सबसे छोटा कार्यकाल किस मुख्य न्यायाधीश का रहा है, तो इसका जो राइट आंसर रहेगा ये आपके देवी सिंह तेवतिया हैं, मात्र चौदह दिन के लिए रहे हैं। और सबसे लंबा जो कार्यकाल है अमरनाथ भंडारी का रहा है, तो बी बिल्कुल इसका सही आंसर रहेगा भाई, ठीक है ना। तो बी बिल्कुल इसका राइट आंसर है। संविधान लागू हुआ उस समय मुख्य न्यायाधीश कौन थे? पंजाब हरियाणा हाई कोर्ट के, जो कि आपका चंडीगढ़ में है, तो उस समय उसके मुख्य न्यायाधीश कौन थे जब आपका संविधान लागू हुआ? तो सही आंसर रहेगा एरिक बेस्टन। भाई कौन थे? एरिक बेस्टन रहेगा। 26 जनवरी 1950 की बात है भाई। कब की बात है? 26 जनवरी 1950 को आपके कौन थे भाई? एरिक बेस्टन थे। उसके बाद यानी कि जब आपका संविधान लागू हुआ, ठीक है ना, तो मैं आपको बता रहा हूँ उस समय ना आपका जो पंजाब हरियाणा हाई कोर्ट था वो शिमला में था, लेकिन 17 जनवरी 1955 को ये चंडीगढ़ शिफ्ट कर दिया गया, तो ये भी आपको ध्यान रखना। और जब चंडीगढ़ आपका शिफ्ट किया गया उस समय अमरनाथ भंडारी थे भाई, जिनका सबसे लंबा कार्यकाल था। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा ए बिल्कुल सही आंसर है। हरियाणा में म्हारा गांव जगमग गांव योजना कब शुरू हुई है? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा 1 जुलाई 2015, यानी कि बी बिल्कुल सही आंसर है। हरियाणा का इतिहास पुरुष किसे कहा जाता है? तो चार ऑप्शन आपके पास में हैं। तो हरियाणा का इतिहास पुरुष कहते हैं श्री राम शर्मा को, इसे ऐतिहासिक पुरुष भी हम कह सकते हैं, इसे नवरत्न भी हम कहते हैं और इसे हरियाणा का तिलक भी हम कहते हैं। इन्होंने तिलक पत्रिका निकाली थी 1923 में। और इनका संबंध कहाँ से है? झज्जर से बिलोंग करते हैं। कई बार ऑप्शन में आपको ये भी पूछ सकता है आपसे कि भाई इनका संबंध किस जिले से है, तो झज्जर से है। अगर रियल में आपको झज्जर ऑप्शन में नहीं मिले तो रोहतक मिलेगा, तो ये भी आपको ध्यान रखना भाई, ठीक है। तो सी बिल्कुल इसका राइट आंसर रहेगा। हरियाणा में अमीरों का गांव किसे कहते हैं? तो ये तो आसान प्रश्न हम कह सकते हैं। तो इसका जो सही आंसर रहेगा बेरी गांव है, और बेरी गांव आपका कहाँ पर है? झज्जर में है। तो बी बिल्कुल इसका सही आंसर है। लाला लाजपत राय ने कहाँ कहाँ पर वकालत की भाई? तो ये प्रश्न रिपीट हो रहा भाई बार बार, आपको ध्यान रखना है। लाला लाजपत राय के द्वारा कहाँ कहाँ पर वकालत की गई? तो इन्होंने हिसार में भी की है, लाहौर में भी की है। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा डी बिल्कुल सही है, यानी कि ए और सी बिल्कुल दोनों ही सही है। और इनका संबंध वैसे कहाँ से है? हिसार से है, तो ध्यान रखना। तो डी बिल्कुल इसका राइट आंसर है।
राज्य महिला आयोग का अध्यक्ष कौन है भाई? तो ये जो चार ऑप्शन है इसके अकॉर्डिंग देखें तो इनमें से कोई नहीं इसका आंसर रहेगा। लेकिन राज्य महिला आयोग के जो अध्यक्ष है यानी कि सुमन प्रतिभा के नाम से भी आता है, वो थी भाई, ठीक है ना। शायद उन्होंने इस्तीफा दे दिया है। अब मैं जो आपको बता रहा हूँ, कुछ दिन पहले उन्होंने इस्तीफा दिया था, लेकिन फ़िलहाल में आप करंट के अकॉर्डिंग इसका आंसर जान सकते हैं। तो ये प्रश्न चेंज होते रहते हैं कई बार, लेकिन जब ये प्रश्न पूछा गया उसके अकॉर्डिंग मैं आपको बता रहा हूँ इनमें से कोई भी नहीं, तो डी बिल्कुल इसका सही आंसर रहेगा। हरियाणा में गोला बारूद के बक्से कहाँ पर तैयार किए जाते हैं? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा, गोला बारूद के जो बक्से हैं सबसे अधिक कहाँ पर बनते हैं? यमुनानगर में बनते हैं भाई, ठीक है। और आर्मी के जो कंबल हैं वो सबसे अधिक पानीपत में बनते हैं भाई, ठीक है ना। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और जो वैज्ञानिक या विज्ञान नगरी है यानी कि वो आपकी अम्बाला है। तो इसका जो सही आंसर रहेगा डी बिल्कुल सही आंसर है, यमुनानगर बिल्कुल राइट आंसर है। कपूरी की पहाड़ियाँ कहाँ पर है? बहुत ही अच्छा प्रश्न हम कह सकते हैं। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा, कपूरी की पहाड़ियाँ आपकी चरखी दादरी में है। और चरखी दादरी में एक आपका हिलना पत्थर भी पाया जाता है, जो कलियाना एक गांव है वहाँ पर हिलना पत्थर भी मिलता है, जिसे हम नृत्य पत्थर, भूकंप पत्थर के नाम से भी जानते हैं। और ये देश का एकमात्र स्थान है हिलना जो पत्थर आपका चरखी दादरी में कलियाना नामक स्थान पर पाया जाता है। तो इसका सी बिल्कुल सही रहेगा। कपूरी की पहाड़ियाँ भी आपकी कहाँ पर है? चरखी दादरी में है। प्रसिद्ध सीतामाई का मंदिर हरियाणा में कहाँ पर है? तो ये चार ऑप्शन आपके पास में है। इसका जो राइट आंसर रहेगा करनाल में है। और शीतला माता का जो मंदिर है आपका गुरुग्राम में है, जिसे मसानी माता भी कहते हैं और चेचक की देवी भी कहते हैं, कृपी के नाम से भी जानते हैं, तो वो आपका गुरुग्राम में है, जबकि सीता माई का मंदिर आपका करनाल में है। और सती का तालाब पूछ लेता है कई बार, वो आपका होडल पलवल में है, ठीक है। तो ये भी आपको अच्छे से पता होना जरूरी है। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा डी बिल्कुल सही आंसर है। हरियाणा के किस ज़िले में कोई भी रेल मार्ग नहीं है? अगर हम बात करें, ये काफ़ी दिन पहले प्रश्न पूछा गया, तो इनमें से यानी कि मेवात रहेगा, यानी कि मेवात में कोई रेल मार्ग नहीं है, जिसे नूह के नाम से जानते हैं। लेकिन अब ये जो स्पेशल एक यानी कि जो अरावली पहाड़ी से एक सुरंग बनाई गई एक किलोमीटर लंबी लगभग, अब यानी कि स्पेशल मेवात को भी रेल मार्ग जाएगा आने वाले समय में। तो उसके अकॉर्डिंग अगर हम देखें, पहले समय के अनुसार देखें, तो इसका जो राइट आंसर रहेगा सी बिल्कुल सही रहेगा, मेवात बिल्कुल सही आंसर है। हरियाणा की इटली किससे कहते हैं? एक धरेडू गांव है भाई, ठीक है ना। हरियाणा की इटली किससे कहते हैं? तो उसका जो राइट आंसर रहेगा कैथल को कहते हैं भाई, ठीक है ना। धरेडू गांव को कहते हैं। और लवकुश नगरी भी कैथल को कहते हैं, वानर नगरी भी कैथल को कहते हैं, रावण नगरी भी कैथल है, नवग्रह कुंड नगरी भी कैथल है। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा डी बिल्कुल सही आंसर है।
हरियाणा में गेंदा सबसे अधिक कहाँ पर होता है? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा, गेंदा आपका सबसे अधिक गुरुग्राम में होता है। गुलाब की अगर हम बात करें तो चंडीगढ़ ऑप्शन रहेगा, चंडीगढ़ नहीं तो पंचकुला मिलेगा, ठीक है। और रजनीगंधा या गैलोडियस के नाम से आ जाए तो फरीदाबाद में सबसे अधिक होता है। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा डी बिल्कुल सही आंसर है भाई, डी बिल्कुल सही आंसर है। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का रानिया से शहीद राजा कौन था? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा, चार ऑप्शन आपके पास में है। अठारह सौ सत्तावन क्रांति का रानिया से शहीद राजा कौन था? तो नूर शमद खां थे भाई। कौन थे? नूर शमद खां थे। और रानिया जिसे प्राचीन समय में राजबपुर के नाम से भी जानते हैं, यहीं पर एक रानिया का किला भी है जिसे मिट्टी का किला भी कहते हैं, चौदहवीं शताब्दी का बना हुआ है और रानिया आपका सिरसा में है। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा बी बिल्कुल सही आंसर है। हरियाणा का कौन सा जिला सबसे पहले एनसीआर में शामिल किया गया? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा फरीदाबाद को शामिल किया गया। और दोस्तों आप हमें कमेंट करके बताएंगे फिलहाल जो एनसीआर में हरियाणा के कितने ज़िले शामिल हैं। सबसे पहले फरीदाबाद को शामिल किया गया और पहला जो नगर निगम है वो भी आपका फरीदाबाद है, ये भी आपको पता होना ज़रूरी है। और जो ग्यारहवां आपका नगर निगम घोषित किया गया है वो मानेसर है, मानेसर आपका गुरुग्राम है, यानी कि गुरुग्राम में अब दो नगर निगम है, एक गुरुग्राम है एक मानेसर है। तो ये भी आपको याद रखना। गुरुग्राम आपका दो हज़ार आठ में बना है, जबकि सबसे पहले फरीदाबाद आपका नगर निगम घोषित किया गया है। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा बी बिल्कुल सही आंसर है। हरियाणा का कौन सा बैंक किसानों को सहकारी ऋण देता है? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा हरको बैंक। कौन सा बैंक रहेगा? हरको बैंक रहेगा, यानी कि बी बिल्कुल इसका राइट आंसर है। एकलव्य मंदिर हरियाणा में कहाँ पर है? ये प्रश्न भाई कई बार रिपीट हुआ है। एकलव्य मंदिर हरियाणा में कहाँ पर है? खांडसा एक स्थान है और खांडसा भी आपका कहाँ पर है? गुरुग्राम में है। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा ए बिल्कुल सही है भाई, एकलव्य मंदिर आपका वहीं पर है, यानी कि ए बिल्कुल सही आंसर रहेगा। कैथल जिले का कौन सा मेला लोकप्रिय है? तो फल्गु मेला लगता है भाई, ठीक है ना, सोमवती अमावस्या को लगता है, यानी कि ए बिल्कुल इसका राइट आंसर रहेगा, यानी कि जो फरल गांव है वहीं पर लगता है भाई, ठीक है ना, फल्गु मेला। तो ए बिल्कुल सही आंसर है बिल्कुल। अयोध्या प्रसाद गोलिया क्या लिखते थे? ये तो शायरी लिखते थे भाई, इनका बादशाहपुर गुरुग्राम से संबंध है। जिन खोजा तीन पाइयाँ, यानी कि इनका इंपॉर्टेंट एक शायर हम कह सकते हैं जो शायरी है। बाकी इनके प्रश्न बार बार रिपीट हो रहे हैं भैया एग्जाम में, तो ध्यान रखना इनका गुरुग्राम से संबंध है। और ये एक क्या थे भाई, एक शायर थे या शायरी लिखते हैं, तो ये भी आपको याद रखना, ए बिल्कुल सही आंसर है। हरियाणा में शॉल बनाने की कला क्या कहलाती है? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा, हरियाणा में शॉल बनाने की कला को क्या कहते हैं? फुलकारी कहते हैं भाई। क्या कहते हैं? फुलकारी कहते हैं। तो बी बिल्कुल इसका राइट आंसर है भाई, तो बी बिल्कुल सही आंसर है।
हरियाणा की किस पहाड़ी को एक ज्वालामुखी पहाड़ी भी कहते हैं? तो ये आपकी अरावली पहाड़ी है भाई, ठीक है ना, इसे ज्वालामुखी पहाड़ी भी कहते हैं। और एक ज्वालामुखी जो केंद्र था प्राचीन समय का, ये आपका नारनौल महेंद्रगढ़ में, कहाँ पर? डोसी की पहाड़ी के पास में लगभग, आपको ध्यान रखना है। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा अरावली पहाड़ी, तो ए बिल्कुल इसका सही आंसर है। हरियाणा के किस जिले को उपग्रह के नाम से जानते हैं? तो ये आपका जिसे हम सैटेलाइट शहर भी कहते हैं, भूकंप नगरी भी कहते हैं, धरातल की भूमि भी कहते हैं, नैनो सिटी भी कहते हैं, विराट नगरी भी कहते हैं, ट्राई सिटी भी कहते हैं। तो ये इसका जो सही आंसर रहेगा पंचकुला, यानी कि सी बिल्कुल राइट आंसर रहेगा भाई, ठीक है। तो इसे उपग्रह नगरी भी कहते हैं, ये एक उपग्रह है भाई केंद्र शासित प्रदेश चंडीगढ़ का, तो ये भी आपको याद रखना है। तो सी बिल्कुल इसका सही आंसर है भाई। हिना मेहंदी उद्योग किस जिले का प्रसिद्ध है? तो बिल्कुल अच्छा प्रश्न हम कह सकते हैं, काली मेहंदी के नाम से भी प्रश्न बन सकता है, ये पूरे देश भर में प्रसिद्ध है भाई मेहंदी के लिए। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा फरीदाबाद है भाई। कौन सा रहेगा? फरीद फरीदाबाद रहेगा, यानी कि फरीदाबाद बिल्कुल सही आंसर हम कह सकते हैं, बी बिल्कुल राइट आंसर है। नट बोल्ट उद्योग किस जिले का प्रसिद्ध है? ये भी आसान प्रश्न है भाई बिल्कुल। नट बोल्ट उद्योग किस जिले का प्रसिद्ध रहेगा? रोहतक बिल्कुल इसका सही आंसर है, यानी कि बी बिल्कुल राइट आंसर है। और मेरा आखिरी प्रश्न आप सभी के लिए, मदर यशोदा अवार्ड हरियाणा में किसे दिया जाता है? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा आंगनवाड़ी वर्कर, ठीक है भाई, किसे दिया जाता है? आंगनवाड़ी वर्कर को दिया जाता है, तो सी बिल्कुल इसका राइट आंसर है। और दोस्तों आप हमें कमेंट करके बताएं भाई सेशन कैसा रहा, कितने प्रश्न आपके ठीक है, कितने आपके गलत है। और जल्दी आपके लिए नेक्स्ट जो मतलब कि जो वीडियो वो लेकर आएंगे। और आप सभी ने इस वीडियो को यहाँ तक देखा, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।